खौसले बुलंद हों तो मंजल मिल ही जाती है फिर जाहे मंजल तक पहुचने के लिए रास्ती में कितिनी भी कठनाईया क्यों न उठानी पड़ जाए जी हाँ गरिया बंद के राजीव लोचन महला समू ने भी तमाम कठनाईयों और दिक्कतों के बावजूद अपनी महनत और लगन से जो मुकाम हासल कर लिया है जिसकी चहचा प्रदेश भर में हो रही है समू के ये महलाएं न केवल सफलता के जंडे गाड़ रही है बलकि अपने परिवार की आर्थिक स्थिती मस्बूत करने में भी एहम भोमिका निभा रही है आपको बता दे कि महलाओं ने अपने बलबूते पर मसाला ग्रह उद्योग इस्थापित किया है पंद्रा समू का एक संग बन है राजी लोचन शेट परिसकरी संग और उसमें पहले पांच किलो से सुरवात किये उसमें 14 रुपे का लाब दुआ और अभी आगे बढ़ा है तो 4,000 रुपे लाब होने एक संभा होना है तो को जियान नहीं रेते हम लोग 15 समू से एक संग बनाएं उसके पात बोले कि हाँ चलो एक काम करना है ऐसे करके तो क्या है वो निर्च मसाला का हम लोग छोटा चोटी बचते वपार करना चलने यह समू है इसमें महला है लोग पैसा एक हिटा करते हैं समू से इसमें आते हैं सासर का तो इसमें मसाला को जो करेंगे काके चार्चा हुए हमारे में